जब हम बात करते हैं हमारे यहाँ पर आपका आर्ट एंड आर्किटेक्चर की, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है आपका डांसेस की। ठीक है, डांसेस में आपका जो है we have different types of dances, classical dances भी होते हैं, फोक डांसेस भी होते हैं, और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो कई जगह पर आपका जो है मार्शल आर्ट फॉर्म्स भी आपको देखने को मिलती है इंडिया में। कहते हैं कि हमारा जो कल्चर है वो बहुत ही वेरीड है, बहुत सारी वैरायटीज आपको यहाँ पर पाई जाती हैं। और यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा द वेरियस क्लासिकल डांसेस और मार्शल आर्ट फॉर्म्स जो कि हमारे इंडिया में पाए जाते हैं। खासकर जो क्लासिकल डांसेस हैं उनको डीपली और अच्छे तरीके से हम वहां पर देखेंगे, क्योंकि ये आपका टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, चाहे वो आपका AFCAT का एग्जाम है, CDS का एग्जाम है या फिर CAPF का एग्जाम है। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहिएगा इस पूरे सेशन में, इस पूरे वीडियो में। और मेरा नाम है Bhanwar Singh Sirohi. I welcome you all on the platform of BYJU'S Exam Prep. यहां पर अगर मैं बात करूं आपका तो डांसेस हैं, ये जो क्लासिकल डांसेस हैं, इसमें आपका जो डांस है वो आपका जो कैरेक्टर्स को डिस्क्राइब करता है, चाहे वो गॉड है, गॉडेसेस है या फिर रिलीजियस स्कल्पचर्स हैं। और अगर मैं बात करूं आपका बहुत बड़ा हमारे यहां पर आपका जो है एक पूरा अथाह भंडार है, आप कह सकते हैं एक बहुत बड़ा आपका जो है एक लीजेंड है हमारे यहां पर डांसेस की, क्योंकि जो डांसेस की आपकी हिस्ट्री है ये आपका जो है right from the starting of the society आपका जाती है, चाहे वो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, वहां से आप अगर देख सकते हैं एक्सकवेशंस हैं, इंस्क्रिप्शंस हैं, या फिर आपके जो है वेरियस आपके जो राजा महाराजा थे उनकी जितने भी आपका जो है पूरे वृतांत है और जो आपके जो क्रोनोलॉजी है, हर जगह पर आप अगर देखें तो आपको जो है बहुत सारे एविडेंसेस आपको मिलेंगे हमारे यहाँ पर डांस फॉर्म्स के। ठीक है, डिफरेंट पीरियड्स में आपको एक्सटेंसिव एविडेंसेस आपको मिल सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं आपका आज जो आप जो डांस फॉर्म देखते हैं ये कहीं ना कहीं आपका जो है ट्वेल्थ सेंचुरी से लेकर और नाइनटीन सेंचुरी तक आपका इवॉल्व हुआ। ठीक है, उस समय पर आपका जो है संगीत नाटक जो है वो आपका परफॉर्म किया जाता था या प्ले, म्यूजिकल प्ले, उससे ये आपका इवॉल्व होकर आया। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं आपका तो जो फॉर्मल, फर्स्ट फॉर्मल मेंशन आपका जो पाया जाता है हमारे भारत में किस चीज का, डांस का, वो आपका पाया जाता है जो भरत मुनि है उनका जो नाट्य शास्त्र था उसमें। यहां पर अगर मैं बात करूं आपका डांस की तो डांस एक आर्ट फॉर्म है जहां पर बॉडी जो है उसको as a medium of communication use किया जाता है। डांस हेरिटेज अगर मैं इंडिया में बात करूं तो ये लगभग लगभग 5000 साल पुराना है और डांस जो है उसको एक डिवाइन फॉर्म में, डिवाइन ओरिजिन के तौर पर आपका माना गया। और इसलिए जो आप देखते हैं आपका जो है प्रीवियस जितने भी हमारे वी हैड दी एजेस, तो वहां पर डांस फॉर्म को आपका एक रिलिजुअल फॉर्म में, रिचुअल फॉर्म में आपका यूज किया जाता था वर्शिपिंग के लिए। और इसका जो सबसे सुप्रीम मैनिफेस्टेशन है वो आप नटराज के फॉर्म में देख सकते हैं, जो डांसिंग शिवा है, है ना। और ये जो आपका जो नटराज है इसका जो आइडल है ये आपका जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन से भी आपका प्राप्त हुआ।
नाट्यशास्त्र जो मैंने आपको बताया कि आपका जो फर्स्ट फॉर्मल ट्रीटी है, ट्रीटीज है ऑन द डांस, इसमें आपका जो है दो बेसिक एस्पेक्ट्स आपके बताए गए हैं डांस के। सबसे पहले आपका लस्य, लस्य मतलब आपका ग्रेस, भाव, रस और अभिनय। ये आपका जो है फेमिनाइन फीचर्स को आपका सिंबॉलिक है, फेमिनाइन फीचर्स को आपका दर्शाता है डांस में, और साथ ही साथ तांडव, ठीक है, तांडव जो है आपका मेल एस्पेक्ट है जो कि आपका more of rhythm and movement से आपका संबंधित है। वहीं पर अगर मैं बात करूं आपका तो जो रस और इमोशंस है जो आपका जो है डांस के फॉर्म में आपका जो है बताए गए हैं वो नौ है, ठीक है। ये नौ रस या इमोशंस कौन कौन से हैं? श्रृंगार यानी कि लव, हास्य यानी कि आपका ह्यूमर, करुणा कंपैशन, रौद्र यानी एंगर, भयंकर हॉरर, वीर हीरोइक, अद्भुत वंडर, विभत्स डिस्गस्ट और शांत यानी काम। अब अगर मैं बात करूं यहां पर तो जो नाट्य शास्त्र है वो आपका जो अभिनय दर्पण है, ठीक है, वो आपका जो है तीन बेसिक फीचर्स आपका बताता है डांस के, ठीक है। सबसे पहले आपका है नृत्य, जो बेसिक डांस स्टेप्स है जो धीरे धीरे आपका स्टार्ट करते हैं, इसमें कोई भी एक्सप्रेशंस या मूड कन्वे नहीं होता और ये रिदमिकली आपका जो है वो प्ले किए जाते हैं। देन कम्स नृत्य। नृत्य जो है वो बेसिक मूवमेंट्स है जहां पर आपका जेस्चर्स और पोजेस आपके दिए जाते हैं अलॉन्ग विद द हैंड्स और फिंगर्स, जिसको हस्त मुद्रा कहा जाता है, और फेशियल एक्सप्रेशंस जिसको अभिनय बोला जाता है। यहां पर आपके जो इमोशंस हैं वो आपका जो है निकलकर सामने आते हैं। नाट्य यानी कि जो ड्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन होता है जिसमें आपका स्टोरी या फिर आपका जो डांस रिसाइटल है उसका इलेबोरेट फॉर्म होता है, जो भी डांस है वो आपका क्या कन्वे कर रहा है, दैट इज नाट्य, ठीक है। ये तीन बेसिक एलिमेंट्स है। अब अगर मैं बात करूं हमारे जो इंडिया में जो क्लासिकल डांसेस हैं, क्लासिकल डांसेस जो हैं वो हमारे यहां पर टोटल एट है। ये जो टोटल 8 क्लासिकल डांसेस हैं ये आपका रूल ऑफ नाट्य शास्त्र से गवर्न होते हैं। साथ ही साथ गुरु शिष्य ट्रेडिशन यहां पर फॉलो होता है एंड ये आठ के आठ क्लासिकल डांसेस संगीत नाटक अकेडमी जो है इनको रिकॉग्नाइज करती है। कौन कौन से आठ क्लासिकल डांसेस है तो आप यहां पर देख सकते हैं, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ओडिसी, मणिपुरी, कथक एंड सत्रिया। अब अगर हम यहां पर बात करते हैं आपका सबसे पहले भरतनाट्यम की, तो ये आपका तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में आपका ये डांस फॉर्म प्रैक्टिस किया जाता है और ये माना जाता है कि जितने भी आपके क्लासिकल डांस हैं उनमें सबसे पुराना आपका भरतनाट्यम ही है और इसका नाम जो है वो भरत मुनि से जुड़ा हुआ है, या आप कह सकते हैं भरत मुनि के नाम से इसका नाम जो है वो आपका निकाला गया। अभिनय दर्पण जो आपका नंदिकेश्वर द्वारा आपका लिखा गया है उसमें आपका भरतनाट्यम का एक बहुत बड़ा आपका हिस्सा आपको मिलता है। साथ ही साथ अगर बात करूं आपका एक हरिया, या फिर आप कह सकते हैं यहां पर आपका एक ही डांसर जो है वो आपका काफी सारे रोल्स आपका प्ले करता है इन अ सिंगल परफॉर्मेंस।
यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट ये नोट करना है कि एक प्रोमिनेंट फ्रीडम फाइटर जिनका नाम था ई कृष्णा अय्यर, उन्होंने इस डांस फॉर्म को दोबारा से रिवाइव किया और रुक्मणी देवी अरुंदेल, उन्होंने इसको आपका ग्लोबल रिकॉग्निशन यानी कि वैश्विक पहचान आपका दिखाई। भरतनाट्यम आपका जब आपका प्ले किया जाता है तो इसकी जो थीम होती है वो रिलीजियस या डिवोशनल थीम आपका रहती है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं आपका तो इस डांस फॉर्म में दोनों ही चीज को आपका इक्वल एम्फेसिस दिया गया है, तांडव को भी और लस्य एस्पेक्ट को भी, जहां पर मेजर एम्फेसिस आपका मुद्रा में है। यहां पर आपका जो है लेग्स, हिप्स और आर्म्स के ट्रेडिशनल मूवमेंट्स को आपका इन्वॉल्व किया गया है एंड साथ ही साथ एक्सप्रेशंस जो है वो आपका आई मूवमेंट्स और हैंड जेस्चर्स के थ्रू आपका जो है दर्शाए जाते हैं, जो कि आपके इमोशंस, जो डांसर होता है उसके इमोशंस को आपका दर्शाते हैं। इसको फायर डांस भी आपका कहा जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये मैनिफेस्टेशन है of the fire in the human body. और इसके प्रोपोनेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, एग्जाम में पूछे जाते हैं, यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, पद्मा सुब्रमण्यम और मृणालिनी साराभाई जैसे आपके जो एक्सपोनेंट्स हैं, प्रोपोनेंट्स हैं, वो आपके इसके भरतनाट्यम के हैं। भरतनाट्यम में जो आपका कॉस्ट्यूम है ये आपका सिल्क साड़ी से आपका बना होता है, जिसमें गोल्ड की एम्ब्रॉयडरी होती है एंड साथ ही साथ बहुत सारे प्लीट्स आपके होते हैं। नेकलेस, बैंगल्स और हेड ऑर्नामेंट्स आपका ज्वेलरी के तौर पे आपका यूज किए जाते हैं। वुवन पैड्स जो है उनके ऊपर बेल्स यानी कि आपका जो है झुमरू वो आपके जो है वो बांधे जाते हैं और वो फीट में पहने जाते हैं। नीज बेंट रहते हैं और जनरली जो परफॉर्मेंस है इसमें आपका श्लोक के थ्रू आपका जो है परफॉर्मेंस कंप्लीट की जाती है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं आपका तो इसके जो पुराने आपके जो चित्र हैं वो आपको दिख सकते हैं गोपुरम में, जो चिदम्बरम टेम्पल है तमिलनाडु में, वहां पर। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट classical dance की, दैट इज कथक। कथक की बात करूं तो आपका जो है ये नॉर्थ इंडिया में प्रैक्टिस किया जाता है। प्राइमरीली एक टेम्पल या विलेज परफॉर्मेंस आपका थी जहां पर डांसर्स जो है वो आपका एंशिएंट स्क्रिप्चर से वहां की आपका जो है जो स्टोरीज है वो आपका वहां पर दर्शाते थे नृत्य के साथ। ये जो आपका जो डांस है, कथक जो डांस है, ये अपनी जो ओरिजिन है ये रास लीला से आपका ट्रेस करता है, जो ब्रज क्षेत्र में आपका जो है की जाती है। साथ ही साथ जो इसका नाम है कथक, तो ये कथा यानी स्टोरी और या फिर कथाकार जो आपका स्टोरी सुनाता है उससे ये आपका जो नाम डिराइव किया गया है। ये आपके डिस्टिंक्ट पैटर्न में, डिस्टिंक्ट मोड ऑफ डांस में आपका इवॉल्व हुआ फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरीज में, जब आपका जो है भक्ति मूवमेंट स्प्रेड हुआ और मुगल एम्परर्स के तौर पर जब उनका जो आपका राज था मुगलों का, उस समय पर यह आपका कथक कोर्ट्स में परफॉर्म किया जाता था, जिस वजह से इसको इसकी डिस्टिंक्टिव स्टाइल आपको मिली जो पर्शियन स्टाइल है। साथ ही अगर मैं बात करूं आपका नॉर्थ इंडिया में जो कथक है, बेसिकली जो लास्ट नवाब ऑफ अवध थे उस समय पर यह आपका एक मेजर आर्ट फॉर्म में आपका ग्रो हुआ। उस्ताद जो आपका वाजिद अली शाह थे, जो नवाब थे, नवाब वाजिद अली शाह।
इसी के साथ साथ बाद में लीला शोखे, उन्होंने आपका 20वीं शताब्दी में, सेंचुरी में आपको इसको रिवाइव किया। एंड जुगलबंदी इसका मेन अट्रैक्शन है कथक का, जिसमें आपका जो है दोनों के बीच तबला प्लेयर होता है एंड साथ ही साथ देयर इज अ डांसर, दोनों के बीच में जो आपका जुगलबंदी होती है उनके पैरों की और साथ ही साथ आपका जो है रिदम की, वो आपका यहां पर इसका मेन अट्रैक्शन है। आप बात करें इसका तो रासलीला से इसका उद्भव हुआ है, तो दैट मींस यहां पर जो आपका थीम है that is Radha and Krishna story, और डांस जो है वो आपका धीरे धीरे शुरू होता है और बहुत तेजी से फास्ट पीसेस में, फास्ट रिदम्स में आपका जो है ये प्रोग्रेस करता है। और यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट है फुटवर्क, स्पिन्स और साथ ही साथ अभिनय, जो मुद्रा है या फिर एक्सप्रेशन है। और अगर मैं बात करूं यहां पर तो हिंदुस्तानी म्यूजिक से आपका रिलेटेड है, यानी कि तबला, सितार और संदूर, संतूर जो है वो आपका यहां पर आपका यूज किए जाते हैं इस म्यूजिकल परफॉर्मेंस में। क्योंकि यहां पर हिंदुस्तानी म्यूजिक इन्वॉल्व है तो इसलिए ये आपका अलग अलग घरानों में आपका जो बटा हुआ है। लखनऊ घराना नवाब वाजिद अली खा, खान, और अगर मैं बात करूं जयपुर जो घराना है इसको इनिशिएट किया था भानु जी ने। राजगढ़ या रायगढ़ जो आपका घराना है राजा चक्रधर सिंह, और बनारस घराना जो है जानकी प्रसाद के अंडर आपका जो है वो फल फूला। इसी के साथ साथ प्रोपोनेंट्स की बात करें तो अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बिरजू महाराज हैं, साथ ही साथ लच्छू महाराज, सितारा देवी और शोभना नारायण जो है, नारायणा <coughs> वो इसकी प्रोपोनेंट है। यूजली आपका सोलो परफॉर्मेंस होता है और इसमें आपका जो है जो डांसर है वो बीच बीच में आपका पॉज करके एंड then she resides, या फिर आपका जो है वहां पर आपका वर्सेस जो है वो आपका जो है रिसाइट किए जाते हैं। और मोर फोकस यहां पर आपका फुटवर्क पर रहता है, मूवमेंट्स आपके स्किलफुली कंट्रोल्ड रहते हैं। इसका नेक्स्ट हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश से जो क्लासिकल डांस है दैट इज कुचिपुड़ी। ये आपका बेसिकली ग्रुप ऑफ एक्टर्स आपका जो है परफॉर्म करते थे जब आपका जो है गांव से दूसरे गांव आपका जाते थे, और ये जो एक्टर्स थे इनको आपका जो है कुसलेवाज कहा जाता था। कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश में आपका एक गांव है जिसका नाम है कुसलेवापुरी, वहां से, या फिर कुचेलापुरम गांव है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में, वहां से इसका नाम कुचिपुड़ी आपका पड़ा। सत्रहवीं शताब्दी में आपका सिद्धेंद्र योगी, उन्होंने आपका जो है इसकी परफॉर्मेंस को फॉर्मलाइज और सिस्टमेटाइज किया। और जब वैष्णविज्म का ग्रोथ हुआ है ना, जब भक्ति मूवमेंट था, तो उस समय पर ये डांस फॉर्म जो है ये आपका मेल ब्राह्मण्स का मोनोपोली आपका बन गया, जिसमें जो स्टोरीज थी भागवत पुराण की वो आपका सेंटर्ड थी। एंड साथ ही साथ अगर मैं बात करूं आपका तो ये एक डांस ड्रामा के तौर पर आपका परफॉर्म किया जाता था ग्रुप में या फिर सोलो में। बाला सरस्वती और रागिनी देवी, उन्होंने इस डांस फॉर्म को दोबारा से आपका रिवाइव किया। और इसमें जो सोलो एलिमेंट्स है आपका कुचिपुड़ी के, उसमें आ जाता है मांडुक शब्दम, यानी जो स्टोरी है फ्रॉक की, साथ ही तारंगम, तरंगम जहां पर डांसर जो है वो अपने फीट पर आपका परफॉर्म करता है, सर के ऊपर आपका ब्रास प्लेट्स होती है, सॉरी नीचे आपका ब्रास प्लेट होती है और ऊपर आपका एक पॉट ऑफ वाटर या फिर दिया का सेट होता है। एंड साथ ही जल चित्र नृत्यम, जहां पर डांसर अपने पैरों से आपका नीचे एक पिक्चर आपका ड्रॉ करता है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं यहां पर प्रोपोनेंट्स की तो राधा रेड्डी, साथ ही साथ राजा रेड्डी इसके प्रोपोनेंट है कुचिपुड़ी के, प्लस यामिनी कृष्णा मूर्ति एंड इंद्रानी रहमान जो है वो आपका इसके प्रोपोनेंट्स है। इसके बाद हम बात करते हैं केरला के आपका क्लासिकल डांस फॉर्म की, जिसका नाम है कथकली। रामानट्टम, कुडिअट्टम और कृष्णअट्टम, ये आपका तीन अलग अलग सेपरेट डांस फॉर्म्स थे जो कि आपका इवॉल्व हुए और उसके बाद कथकली का आपका सोर्स बने। साथ ही साथ उस समय पर आपका फ्यूडल लॉर्ड्स हुआ करते थे, जमींदार हुआ करते थे, उनके पेट्रोनेज में आपका कथकली जो है वो आपका इवॉल्व हुआ और इसमें रामायण और महाभारत की थीम्स जो है वो इसका मेजर आपका सेंट्रल थीम आपका रहती है। जब आपका धीरे धीरे जमींदारी खत्म हुई तो उसी समय पर आपका कथकली भी आपका डिक्लाइन होने लगा एज एन आर्ट फॉर्म। और बाद में नाइनटीन थर्टीज में मलयाली पोएट वी एन मेनन के द्वारा आपका जो है इसको रिवाइव किया गया, जो मुकुंद राजा के अंडर आपका थे। कथकली जो है ये आपका कंप्लीट मेल परफॉर्मेंस है, जहां पर आपका मेल्स परफॉर्म करते हैं। यहां पर आपका प्रॉप्स का यूज बहुत कम होता है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं यहां पर जो डांसर्स हैं वो आपका स्टोरीज में आपका रोल्स प्ले करते हैं, पर्टिकुलर मेकअप और कॉस्ट्यूम्स के साथ साथ, और साथ ही साथ जो वोकलिस्ट हैं वो आपका जो लीजेंड है उसको आपका नरेट करते हैं, और जो पर्क्यूनिस्ट हैं, जो आपका प्लेयर्स हैं, आपका जो है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं। और यहां पर जो आपका फेशियल मेकअप है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो फेशियल मेकअप यहां पर किया जाता है, यहां पर डिफरेंट कलर्स आपके यूज किए जाते हैं। ग्रीन कलर आपका रिचनेस और डिसेंसी को शो करता है, वहीं पर रेड कलर डोमिनेंस को, ब्लैक कलर इविल को, एंड येलो कलर आपका जो है दैट इज फॉर वुमेन। ये आपके कलर्स आपके यूज किए जाते हैं फॉर द फेशियल मेकअप. यहां पर जो आपका लैंग्वेज यूज की जाती है सॉन्ग्स में उसको कहा जाता है मनी प्रबलम, जो कि आपका मलयालम और संस्कृत का एक मिक्स्ड आपकी लैंग्वेज है। कथकली जो है वो आपका जो है बेसिकली अगर बात करें तो बहुत सारे रस यहां पर आपका रिप्रेजेंट किए जाते हैं, और यहां पर मेन जो आपका यूज होता है वो आपका आईज और आईब्रोज का यूज किया जाता है, और इसको एलिमेंट ऑफ स्काई से सिंबलाइज किया गया है। प्रोपोनेंट्स की बात करें तो गुरु कंचुक रूप और गोपीनाथ कोटगल, शिव शिवावरम रमन एंड रीता गांगुली, ये आपके प्रोपोनेंट्स हैं कथकली के। नेक्स्ट हम बात करते हैं केरला से ही मोहिनी अट्टम की। मोहिनी अट्टम या फिर डांस ऑफ एंचेंट्रेस या मोहिनी, जो कि आपका लॉर्ड विष्णु की आपका एक अवतार थी, ठीक है, उनके सोलो परफॉर्मेंस को ही आपका मोहिनी अट्टम कहा जाता है। ये आपका वदिवेलु के द्वारा आपका डेवलप किया गया नाइनटीन सेंचुरी में, और उसके बाद जब त्रिवेंकोर के यहां पर राजा थे केरल में, उस समय पर ये अपने जो है चरम सीमा पर यानी कि आपका टॉप लेवल पर आपका पहुंचा।
उसके बाद धीरे धीरे आपका जो है ये फेंट होता गया, ठीक है। और उसके बाद फिर अगेन जो मलयालम पोएट थे वी एन मेनन, उन्होंने इसको आपका जो है रिवाइव किया अलॉन्ग विद कल्याणी अम्मा। इसमें आपका लस्य जो एस्पेक्ट है, जो फेमिनाइन एस्पेक्ट है आपका डांस का, वो आपका सबसे ज्यादा डोमिनेंट है। प्रोपोनेंट्स में आपका सुनंदा नायर और साथ ही साथ कलामंडलम शेमवती, आपका माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन जो है वो आपका इसके प्रोपोनेंट्स में आते हैं। इसके बाद उड़ीसा से हम बात करें ओडिसी की। ओडिसी जो है अगर हम देखें इसका जो सबसे अर्लीस्ट एग्जांपल्स है उदयनगिर, उदयगिरी और जो खंडगिरी की जो केव्स हैं वहां पर इसके अर्लीस्ट एग्जांपल्स हमें देखने को मिलते हैं। और ये डांस जो है वो ओद्रा नृत्य से अपना नाम जो है वो आपका लेता है, ओडिसी, जो कि नाट्य शास्त्र में आपका मेंशन्ड है। पहले यह मेहरीज के द्वारा आपका जो है प्रैक्टिस किया जाता था और उस समय पर जैन किंग खारवेल जो है वो आपका उस समय पर वहां पर रूल करते थे। फिर बाद में ओडिसी जो है वो आपका इंटरनेशनल लेवल पर आपका जो है जाना गया due to efforts of Charles Fabry और इंद्रानी रहमान। उसके बाद जब वैष्णविज्म आया तो मेरी सिस्टम जो वो आपका धीरे धीरे खत्म होता चला गया वैष्णविज्म के बाद, भक्ति मूवमेंट के बाद। और मेरी सिस्टम जब आपका खत्म हुआ तो उस समय पर जो आपके यंग विमेन, यंग बॉयज थे, यानी कि आपका जो जवान लड़के थे, वो उनको रिक्रूट किया गया, उनको फीमेल्स की तरह ड्रेसअप किया गया and then this art form continued. ये जो आपका जो आ, जो ब, मतलब बच्चे थे जिनको कि आपका रिक्रूट किया गया, इनको बोला गया गोतीपुआस। इसके जो प्रोपोनेंट्स हैं वो है मिनाती मिश्रा, गुरु पंकज चरण दास, गुरु केलू चरण मोहपात्रा, सोनल मानसिंह, शेरॉन लोवेन यूएसए में और माइला बारवी अर्जेंटीना से। और मेजर थीम जो है यहां पर लॉर्ड विष्णु और साथ ही साथ जयदेव की जो गीता गोविंद है उसके श्लोक इसकी मेजर थीम रहते हैं। और इसमें आपका त्रिभंग जो है वो आपका मेन आपका यहां पर जो डांस फॉर्म है वो आपका यहां पर देखने को मिलता है, यानी कि बॉडी जो है वो आपका तीन स्तर पर, थ्री थ्री लेवल्स पर आपका जो है बेंड होती है, आपका नेक, साथ ही साथ टॉर्सो एंड योर नीज, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं यहां पर चौक पोजीशन भी देखने को मिलती है, जिसमें आपका एक स्क्वायर पोजीशन आप यहां पर देख सकते हैं। इसका नेक्स्ट आपका जो क्लासिकल डांस है that is in Assam, Sattriya dance की मैं बात कर रहा हूं। और अगर बात करें आपका तो वैष्णव संत शंकरदेव के द्वारा ये आपका जो इंट्रोड्यूस किया गया था आपका फिफ्टीन सेंचुरी में असम में, और ये अपना नाम जो है सतरस से आपका जो है निकालता है। सतरस जो आपका वहां पर वैष्णव मोनेस्ट्रीज या आपका मठ है, ठीक है, वहां पर यह प्राइमरीली प्रैक्टिस किया जाता था और इसलिए इसका नाम पड़ा सत्रिया। साथ ही साथ इसका जो मेंशन है वो नाट्य शास्त्र में भी है और ये आपका जो है भक्ति मूवमेंट से काफी इंस्पायर्ड है। यहां पर जो डांस है वो मेल मॉन्क्स यानी कि आपका जो पुरुष भिक्षु हैं उनके द्वारा आपका किया जाता है, जिसको बुकोट्स कहा जाता है। मॉडर्न टाइम में जो सत्रिया डांस है ये आपका दो अलग अलग आपका स्ट्रीम्स में इवॉल्व हुआ, ज्ञान भयानार नाच और साथ ही साथ जो कर्मनार नाच है उसके ऊपर।
नेक्स्ट आपका जो डांस है दैट इज मणिपुरी, जो कि आपका मणिपुर में आपका फेमस है, मणिपुर का क्लासिकल डांस है। और ये आपका जो है बेसिकली जो शिव और पार्वती है उनके ऊपर ये आपका बेस था ओरिजिनली। फिर उसके बाद फिफ्टीन सेंचुरी में जब वैष्णविज्म का आपका जोर आया, भक्ति मूवमेंट हुआ, उस समय पर ये आपका डांस जो है वो आपका धीरे धीरे फेमस हुआ। एंड देन यहां पर जो सेंट्रल थीम बन गई instead of Shiv and Parvati that was Krishna. ठीक है, ये आपका जनरली फीमेल्स के द्वारा आपका जो है वो परफॉर्म किया जाता है। एंड इसको दोबारा से लाइमलाइट में लाने वाले थे रविंद्रनाथ टैगोर, जब उन्होंने मणिपुरी को आपका जो है इंट्रोड्यूस किया शांति निकेतन में। मणिपुरी में जो आप ड्रेस देख सकते हैं यहाँ पर फीमेल ड्रेस, इसको कहा जाता है पटलोई। ठीक है, आप अगर यहां पर देखें तो ये ड्रेस आपका पटलोई कहा जाता है। लहंगा जो है वो आपका क्यूमेन होता है, ट्रांसपेरेंट ओढ़नी जो है वो आपका हेड और फेस को कवर करती है। मेल्स जो है यहां पर जो आपका मेल्स आ, बनते हैं, ठीक है, जो डिपिक्ट करते हैं मेल्स को, वो आपका सेफ्रन ड्रेस आपका पहनते हैं जो कि लॉर्ड कृष्णा को दर्शाती है। यहां पर कोई भी आपका झुमरू या फिर आपका पैर में कोई भी पायल वगैरह नहीं पहनी जाती। और इसका जो अर्लीएस्ट आपका डांस फॉर्म है वो है लाई हरोबा। यहां पर जो प्रिंसिपल परफॉर्मर्स है मेबाज और मेबीज हैं, यानी कि प्रीस्ट और प्रीस्टेस, जो कि आपका जो है क्रिएशन ऑफ वर्ल्ड, कैसे आपका जो विश्व की आपका स्थापना हुई उसको रीएनैक्ट करते हैं। और साथ ही साथ ये यूनिक है अपने डिवोशन के एम्फेसिस के ऊपर। मणिपुरी डांस की अगर मैं बात करूं आपका, तो यहां पर नागबंध मुद्रा, जिसमें बॉडी जो है वो आपका डिफरेंट कर्व्स के थ्रू आपका कनेक्टेड होती है, एट का शेप आपका बनाती है, वो आपका इंपॉर्टेंट पोस्चर है यहां पर। और इसके प्रोपोनेंट्स हैं गुरु विपिन सिंह, जावेरी सिस्टर्स, नयना, सुवर्णा, रंजना और दर्शना। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं जो टोटल एट डांस फॉर्म्स है, जो क्लासिकल डांस फॉर्म्स है, भरतनाट्यम है, कथक, कुचिपुड़ी एंड कथकली, और साथ ही साथ फेमस प्रोपोनेंट्स भी आप यहां पर देख सकते हैं। ठीक है, साथ ही उड़ीसा, उड़ीसी, मणिपुरी, सत्रिया एंड मोहिनीअट्टम। सिर्फ क्लासिकल डांसेस ही नहीं, अगर मैं बात करूं आपका, तो हमारे यहां पर जब आपका जो क्लासिकल डांसेस है, हिंदुस्तानी म्यूजिक है, वो आपका डेवलप हुआ, तो देर वर वेरियस घरानाज जो कि आपके यहां पर डेवलप हुए। ग्वालियर घराना, इसके फाउंडर है नंथान खान, आगरा घराना के हाजी सुजान खान, रंगीला घराना फैयाज खान, जयपुर अतरौली घराना अलादिया खान और किराना घराना अब्दुल वाहिद खान। ये आपका घरानाज के आपके फाउंडर्स हैं। और नेक्स्ट मार्शल आर्ट फॉर्म्स की बात करें तो ये चार फेमस मार्शल फॉर्म्स हैं, आपका एग्जाम में पूछा जाती है। गटका पंजाब में, पाइका उड़ीसा में, थांगटा मणिपुर और कलारीपयट्टू ये आपका जो है केरला में डांस फॉर्म आपका प्रैक्टिस की जाती है, मार्शल आर्ट फॉर्म आपका प्रैक्टिस की जाती है।
So that would be all in this video. I hope आपको समझ में आया होगा जितने भी हमारे फेमस classical dances हैं। इसी के साथ साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ टेलीग्राम पर, जहां पर इसकी पीडीएफ जल्द ही आपको अपलोड कर दी जाएगी। एट द रेट भंवर सिंह सिरोही, यानी कि B H A N W A R S I N G H S I R O H I, आप मेरे नाम से मेरे को सर्च कर सकते हैं, या फिर कमेंट सेक्शन में आप देखेंगे तो वहां पर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल पिन मिल जाएगा। इसी के साथ साथ अगर आपको कोर्सेज के बारे में कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं nine six five double zero five two nine zero four, और साथ ही साथ कोई भी डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड या किसी भी चीज से रिलेटेड आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी पोस्ट कर सकते हैं। So that would be all in this video. लेकिन साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। So that would be all. Thank you, bye bye, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें एंड BYJU'S Exam Prep के साथ बने रहें। Thank you.